Good morning dear students. How are you? I hope you all are good. Good. Okay, let's start study. Dear students, हम चैप्टर नंबर सेवन पढ़ रहे थे ना we all need water हम सभी को पानी की ज़रूरत लगती है। हमने क्या देखा था कि पानी हम पीने में यूज़ करते हैं ड्रिंकिंग में, है ना, खाना बनाने में, यानी कि कुकिंग में, नहाने में, यानी बाथिंग में, कपड़े धोने में वॉशिंग क्लॉथ में, बर्तनों को धोने में, साफ़ करने में क्लीनिंग यूटेंसिल्स और आग को बुझाने में पुटिंग आउट फायर्स ये चीज़ें हमने देखी थी, अब हम आगे पढ़ेंगे, है ना। R A I N rain rain मतलब बारिश is the main S O U R S source of water on the earth. देखो अर्थ मतलब क्या होता है बेटा? अर्थ मतलब होता है हमारी ज़मीन, है ना, हमारी धरती। रेन मतलब बारिश, सोर्स मतलब जरिया। बारिश जो होती है ना, rain is the main source of water the earth. हमारी धरती पर पानी का मेन जरिया कहाँ है? पानी कहाँ से आता है? सोर्स मतलब स्रोत, है ना, मुख्य स्रोत क्या है? बारिश। बारिश होती तो ही तो पानी आता है ना, अगर बारिश ही नहीं होगी तो पानी कैसे मिलेगा? हम देखते हैं ना कि हमारे घर में जो पानी मिल रहा है, नल आते हैं, सब होता है और पानी निकलता है। ट्यूबवेल भी हम अगर हमारे घर में है, बोरवेल है, तो पानी हम मोटर चालू करते हैं, पानी आ जाता है। लेकिन वो पानी आया कहाँ से? एक्चुअल में ज़मीन में भी कहाँ से आया? जब बारिश हुई तभी पानी आया ना ज़मीन में, वो हमारे घर आ रहा। और जो हमारे घर नल आते हैं, है ना, तो वो नल में पानी कहाँ से आता है? जो पाइपलाइन डली हुई है उसमें से। तो जो पाइप है वो कहाँ जाते जाते हैं? बड़ी सी टंकी बनी हुई होती है ना हमारे गाँव में, वहाँ से। तो टंकी भी कैसे भर आती है? जब बारिश होती है ना तो वही तो पानी ज़मीन में आता है, नदियों में, तालाबों में, और नदियों तालाबों से ही तो वही पानी से वो टंकी फुल होती है। तो मेन पानी हमें कहाँ से मिला? बारिश से। अगर बारिश ही नहीं होगी तो पानी नहीं मिलेगा, है ना। It fills river, lake, pond and stream. देखो जब बारिश होती है तो नदियों को, लेक मतलब नदी है ना, सॉरी रिवर्स मतलब नदी, लेक्स मतलब झील, पॉन्ड्स मतलब तालाब, स्ट्रीम मतलब झरने। जो भी झरना, देखो ये झरना, ये बारिश हुई तो पानी आ गया, नदियों में पानी आया, तालाबों में आया, झरनों में आया और झीलों में आया, ये रिवर्स, ठीक है। झरना हम किसे कहते हैं? स्ट्रीम जो ऊपर से गिरता है ना, और रिवर जो बहती रहती है। Some water, W T R water, G O E S goes, I N T into the soil, S I L soil, soil मतलब मिट्टी, ज़मीन में कुछ पानी जल जाता है ना, वाटर मतलब पानी, गोस मतलब जाता है, सम कुछ पानी क्या होता है? ज़मीन में चला जाता है। जब आपने देखा बाहर बारिश हो रही तो हम क्या कहते हैं, अरे बाहर बारिश हो रही, बहुत सारा पानी इकट्ठा हो गया, लेकिन थोड़ी देर बाद हम देखते तो पानी बह जाता ना, निकल जाता है, तो थोड़ा पानी ज़मीन के अंदर चला जाता है, पूरी तरीके सूख जाता है। T H I S this, I S E C A double D cold, underground water, underground मतलब ज़मीन के अंदर, है ना, वाटर मतलब पानी, तो हम क्या कहते हैं ज़मीन के अंदर चला गया पानी, मतलब ज़मीन के अंदर का पानी। We D I G dig well and tube well to get this water. अब देखो, बारिश हुई, पानी कहाँ गया? ज़मीन के अंदर गया तो हम ट्यूबवेल खुदवा लेंगे, है ना? हम हैंडपम्प खुदवा लेंगे तो ट्यूबवेल खुदवाएँगे तो ज़मीन का पानी हमें मिल जाएगा। और हम हैंडपम्प खुदवाएँगे तो भी पानी मिल जाएगा ना, ज़मीन के अंदर से पानी ऊपर आ जाएगा, है ना? We also use a hand pump to draw underground water. देखो, हमें अंडरग्राउंड ज़मीन के अंदर का पानी चाहिए तो हम ये देखो, ये ट्यूबवेल लगा हुआ है ना तो पानी आ रहा, ये दिख रहा है पानी, लेकिन कहाँ लगा हुआ है ट्यूबवेल? यहाँ तो ट्यूबवेल में पानी कहाँ का ज़मीन से आ रहा। तो ज़मीन में पानी कब आया? जब बारिश हुई तो पानी ज़मीन के अंदर चला गया। ये देखो, ये हैंडपम्प खुदवाते हैं हम, हैंडपम्प खींचते हैं ना तो पानी आ जाता है, तो हमें ज़मीन के अंदर का पानी मिल जाएगा अंडरग्राउंड वाटर। या फिर हम कुआँ खुदवा लेंगे, देखो कुआँ खुदा हुआ है ना तो भी पानी मिल जाएगा। पर कुएँ से पानी निकालना थोड़ा कठिन है, है ना? रस्सी डालो, बाल्टी खींचो, और हैंडपम्प तो लगते ही हैं, लेकिन हैंडपम्प से भी आजकल टफ हो गया खींचने, क्योंकि इसको बहुत दम लगा के लगा के खींचना पड़ता है। सबसे अच्छा हो गया ट्यूबवेल, है ना? हमने स्विच ऑन किया और पानी आ गया। Cleaning water, C L E A N G cleaning, W T R water, cleaning water मतलब पानी को साफ करना। देखो यहाँ पे पानी साफ कर रहे हैं, बॉइलिंग मतलब पानी को बॉयल करके, है ना। इन the rainy season, बारिश के मौसम में, है ना, रेनी मतलब बारिश, सीजन मतलब मौसम, बारिश के मौसम में T A P tap, tap मतलब क्या होता है? नल, टेप मतलब हमारा नल, ये हो गया हमारा नल, ठीक है, ये नल हो गया, है ना। वाटर समटाइम्स बिकम्स डर्टी, देखो जब भी बारिश का मौसम आता है तो कभी कभी पानी क्या होता है, गंदा पानी आता है। ड्रिंकिंग डर्टी वाटर मेक्स, एक second, makes us sick because it has germs in it. देखो in the rainy season tap water sometimes become dirty, जब बारिश का मौसम आता है तो नलों में पानी आता है तो गंदा हो जाता है। तो drinking dirty water make us sick. देखो ड्रिंकिंग मतलब पीना, है ना, डर्टी मतलब गंदा, वाटर मतलब पानी, मेक अस सिक, सिक मतलब बीमार, because it has germ, because मतलब क्योंकि जर्म्स होते हैं उसमें। तो क्या होता है कि बारिश के मौसम में कभी कभी गंदा पानी आता है हमारे नलों में, तो वो पानी हम पियेंगे तो हम बीमार हो जाएँगे, है ना। गंदा पानी पीने से हम बीमार हो जा सकते हैं, वो हमें बीमार कर सकता है। तो हमें कैसा पानी पीना चाहिए? क्लीन वाटर पीना चाहिए। We S H A U L D should, A L W A Y S always मतलब हमेशा, D R I N K drink मतलब पीना, C L E N clean मतलब साफ वाटर। हमें कैसा पानी पीना चाहिए? साफ पानी पीना चाहिए। If we find the water dirty, अगर हमको लगता है, हम पाते हैं कि पानी कैसा है, गंदा है, we should first clean it. तो वी मतलब हम, शुड मतलब चाहिए, फर्स्ट मतलब सबसे पहले क्लीन करना चाहिए हमें पानी को, है ना। We can clean water in following ways. देखो हम पानी को क्लीन कर सकते हैं, साफ कर सकते हैं। कैसे? We can boil water, हम पानी को बॉयल कर सकते हैं ना, गैस पे रख देंगे किसी भी बर्तन में पानी और अच्छा से उबाल आ जाएगा। उबाल आने के बाद गैस को बंद कर देंगे, पानी को ठंडा कर देंगे, फिर छान कर पी लेंगे।
Boiling water kills the germs in it. जो जर्म्स होते हैं ना उसके अंदर कीटाणु होते हैं जो पानी के अंदर हमको दिखते नहीं है तो वो ख़त्म हो जाएँगे, ठीक है। और हम क्या कर सकते हैं, और भी मेथड दे रखी है। We can clean water by using a water filter. हम वाटर फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं। देखो ये रहा water filter, use the water filter. ये वाटर फिल्टर ये पानी को फिल्टर करके दे रहा है ना। Nowadays electrical water purifier is used in homes to clean water. These water purifiers are connect, connected to the taps. देखो अब क्या हो रहा है, लोग ऐसे वाटर प्यूरीफायर यूज़ करने लग गए। हम कहते हैं ना आरओ लगा हुआ है, आरओ का है, किसी के यहाँ फ्लिपकार्ट का कुछ ना कुछ लगा हुआ रहता है ना, वो पानी को क्लीन करने के लिए होता है। यूज़ इलेक्ट्रिकल वाटर प्यूरीफायर, तो जब वो वहाँ से कनेक्ट हो जाता है ना और नल से कनेक्ट हो जाता है, जिसे हमने स्विच ऑन किया पानी प्यूरीफाई होकर हमारे नलों में आ जाता है। तो या तो हम पानी को बॉयल कर सकते हैं, है ना, और या फिर वाटर फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं, या फिर इलेक्ट्रिक प्यूरीफायर का यूज़ कर सकते हैं पानी को शुद्ध करने के लिए, क्लीन करने के लिए, ठीक है। और हमने अभी आज क्या देखा बेटा कि जो बारिश होती है वो पानी के लिए मेन सोर्स होती है ना। और पानी, बारिश का पानी कहाँ जाता है? नदियों में, तालाबों में, झीलों में, झरनों में, रिवर्स में, लेक में और पॉन्ड्स में, स्ट्रीम में। अब जब बारिश होती है तो कुछ पानी कहाँ चला जाता है? ज़मीन के अंदर चला जाता है, सॉइल के अंदर चला जाता है। तो हम उसे क्या कहते हैं? हम उसे कहते हैं अंडरग्राउंड वाटर, है ना। ज़मीन के अंदर जो पानी जाता है उसे हम अंडरग्राउंड वाटर कहते हैं। फिर हम अंडरग्राउंड वाटर को कैसे निकाल सकते हैं, क्योंकि वो तो ज़मीन के अंदर चला गया है। तो हम या तो ट्यूबवेल खुदवा लेंगे या हैंड पंप खुदवा लेंगे या फिर वेल मतलब कुएँ, कुएँ द्वारा हम तीन तरीके से पानी को निकाल सकते हैं, ठीक है। फिर हमने क्या देखा कि जब बारिश का सीजन आता है तो पानी बहुत गंदा हो जाता है, हमारे नलों में पानी आता है वो गंदा हो जाता है, डर्टी होता है, उसमें जर्म्स होते हैं। तो हम डर्टी वाटर जब पीते हैं ना, ड्रिंक करते हैं, तो हम बीमार हो जाते हैं, सीक हो जाते हैं। तो हमें उसे बच्चे बचने के लिए क्या करना चाहिए, हमें पानी को बॉयल करना चाहिए, है ना, जाके उसके जो जर्म्स है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। तो हमने इसमें भी तीन मेथड देखी है, या तो हम बॉयल कर सकते हैं पानी को तो भी जर्म्स मर जाएँगे, या फिर वाटर फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं जो पानी को फिल्टर कर देगा, या फिर हम इलेक्ट्रिक वाटर प्यूरीफायर का यूज़ कर सकते हैं जो पानी को पूरी तरीके से प्यूरीफाई कर देगा और हमारा जो टेप है, जो नल है, उसमें शुद्ध पानी आएगा, है ना। हमने देख रखा है ये सारी चीज़ें, हमने देखी है ना, हमारे घर में पानी को बॉयल करते भी देखा है, वाटर फिल्टर भी देखा है, और इलेक्ट्रिक वाटर प्यूरीफायर तो आपने देखा ही होगा, आरओ का जो लगा हुआ रहता है ना सबके घर के, वो पानी को क्लीन करता है।